हेलो बच्चों, this is Saurabh, physics mentor and CAO at Vidyamandir classes. JEE 2024 की डेट्स अनाउंस हो गई हैं। 24 जनवरी से फर्स्ट सेशन शुरू होगा, अप्रैल में सेकंड होगा और हम आपके साथ 90 डेज चैलेंज भी लेके आ रहे हैं जो आपको JEE जनवरी अटेम्प्ट को एस करने में हेल्प करेगा। उसके साथ बहुत सारे, जैसा मैंने आपको बताया था टीजर में भी, कि आ, खूब सारे concept videos, strategy videos, tips videos और क्वेश्चन और टॉपिक टीचिंग तो होगी ही होगी। यानी ये 90 डेज अगर आप हमारे साथ बने रहेंगे तो आप JEE में एक धमाकेदार परसेंटाइल लेके आ सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं tips for physics for JEE main 2024। Tips कैसी हैं? टिप्स कंप्लीट डेटा एनालिसिस पर बेस्ड है, ठीक है। कोई प्रेडिक्शन नहीं है, कोई हॉरोस्कोप नहीं है, कोई न्यूमरोलॉजी नहीं है, कुछ भी नहीं है। जो एनालिसिस हमने की है, जो हर साल मैं करता हूं बच्चों के साथ और हर साल आप लोग, अ, उसको बहुत, अ, उससे देखते भी हैं, अ, शौक से और काफ़ी सारा प्यार देते हैं उसको, उसी सीरीज़ को कंटिन्यू इस साल भी कर रहे हैं कि हम एक ट्रेंड एनालिसिस करके दिखाएंगे आपके सामने और उस ट्रेंड एनालिसिस से हम ये देखेंगे कि कितने जो है टॉपिक्स, कौन-कौन से टॉपिक्स हमें फटाफट कर लेने हैं। क्योंकि अभी जो टाइम आ गया है ये अक्टूबर का, यहाँ पे अब हमारे दिमाग में ना कुछ-कुछ चीज़ें चल रही हैं। कैसी चीज़ें चल रही हैं कि भाई इलेवेंथ के कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं, ट्वेल्थ तो अभी चल ही रहा है, रिविजन में कौन से टॉपिक्स को पहले लें, किसको बाद में लें, कौन सा टॉपिक हम छोड़ सकते हैं या किस टॉपिक पे हमें पूरी एनर्जी लगानी है जहां से हमें मैक्सिमम क्वेश्चंस मिल सकते हैं। क्योंकि एक क्वेश्चन जो होता है ना वो सिर्फ 4 नंबर का नहीं होता, कई बार वो क्वेश्चन 5 नंबर की गड़बड़ करा दे जाता है। कैसे? एक गलत भी हो जाता है और दूसरे क्वेश्चन के माइनस वन भी ले जाता है। तो इसलिए हमें इस चीज को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या हमें पढ़ना है और क्या हमें ज्यादा पढ़ना है, ठीक है। पढ़ना तो सभी कुछ है, है ना। चलिए आइए बात करते हैं। एक ट्रेंड एनालिसिस है, मैं पूरी 2018 से लेके 2023 तक की आपके साथ ये एनालिसिस शेयर करने जा रहा हूं और हम टॉपिक्स आपके साथ ही साथ मार्क करेंगे और फिर हम एक समरी बना लेंगे कि हमें किस पर एक्शन लेना है, ठीक है। तो 2018, 19, 20, 21, 22, ठीक है, 21 तक यहां पर है, 22 का अलग है पेज और 23 का अलग है पेज। जितनी बार अटेम्प्ट हुआ है उतनी बार यहां पर जितने पेपर हुए हैं लिखे हुए हैं। जैसे अगर आप देखते हैं यूनिट डायमेंशंस एंड वेक्टर्स, ठीक है, तो आप देखिएगा कि, अ, ऑन एन एवरेज आपको क्या दिखेगा, ऑन एन एवरेज आपको दिखेगा कि कोई ऐसा साल नहीं होगा जिसमें इससे क्वेश्चंस नहीं आए हों, कोई ऐसा साल नहीं होगा जिसमें इससे क्वेश्चंस नहीं आए हों। और मैं कहूंगा कि सबसे सरल भी अगर मुझे कोई कहे करने को तो मैं कहूंगा यूनिट डायमेंशन एंड वेक्टर बनता ही बनता है। काइनेमेटिक्स जो है ठीक ठीक रहा है, ठीक है, एक से दो क्वेश्चन आए हैं इससे भी, ठीक है। लॉज ऑफ मोशन भी रहा है बट बहुत मेजर नहीं रहा है। अगर आपको बहुत मेजर रहा है, नहीं, बहुत मेजर नहीं रहा है। जब हम पढ़ रहे होते हैं उस समय आप देखते हो कि कितना हमारे ऊपर प्रेशर होता है, कितने, मैं भी जब पढ़ा रहा होता हूं तो आपसे कहता हूं कि डायनामिक्स, वर्क एनर्जी और रोटेशन पे जान लगानी है मैकेनिक्स के अंदर, है ना। क्यों? क्योंकि वो तो फिजिक्स सिखाती है। अगर वो हम नहीं सीखेंगे तो शायद हम फिजिक्स सोच नहीं पाएंगे, फिजिक्स के सोचने की क्षमता को कभी भी डेवलप नहीं कर पाएंगे, है ना। बट मेंस के एग्जाम में आकर आप आकर देखिए कि centre of mass, impulse, momentum, rotation, एक ही क्वेश्चन आपको ऑन एन एवरेज दिखाई देगा। रोटेशन में भी देखेंगे तो ऐसी कोई बहुत ज्यादा मारामारी नहीं है, एक एक क्वेश्चन आ रहा है। ग्रेविटेशन में आता भी है और नहीं भी आता, बट रिसेंटली आ रहा है एक क्वेश्चन, ठीक है। एसएचएम में भी ऐसी ही हाल है, आ रहा है या नहीं आ रहा है। और एसएचएम में से तो बेसिकली आता भी है तो कौन सा आ जाता है, फिर वो, आ, डैम्ड और फोर्स ऑसिलेशन वाला भी आजकल आ जा रहा है, right. Solids and fluids okay okay है, ठीक है। वेव्स भी ओके ओके है, वेव से भी अगर आप देखोगे तो एक क्वेश्चन ही की बात बन रही है। अब ज्यादा बात कहां पे दिख रही है आपको, हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स में आप देखिए कितनी अच्छी टैली है। हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स की अगर आप टैली देखते हो तो बहुत जबरदस्त टैली दिख रही है। यानी हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स में अगर हम बात करते हैं तो तीन क्वेश्चन तक, चार क्वेश्चन तक जो है वो आ जा रहे हैं। जब हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स की बात करें तो क्या-क्या बात कर रहे हैं, तो हम बात कर रहे हैं काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस की, तो हम बात कर रहे हैं कैलोरीमेट्री की, तो हम बात कर रहे हैं फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स की, ठीक है, और सारे प्रोसेसेस की, adiabatic, isothermic, isothermal, isochoric and isobaric and polytropic as well, right. तो एक बहुत बड़ी टैली जो है आप दिख रहे हैं, आपको यहां पर दिखाई दे रही है हीट एंड थर्मो की। दूसरी बड़ी टैली आपको दिखाई देती है ऑप्टिक्स की। ऑप्टिक्स यानी रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स मिलके, बट ऑप्टिक्स की टैली बहुत ही अच्छी ऑप्टिमिस्टिक टैली जो है मेरे को दिखाई यहां पर दे रही है। उसके बाद देखिए करंट इलेक्ट्रिसिटी, एक क्वेश्चन नहीं, करंट इलेक्ट्रिसिटी में मैक्सिमम ईयर्स में बहुत ज्यादा क्वेश्चन आए हैं। एक 21 फरवरी के टाइम को छोड़ दीजिए, ऑन एन एवरेज काफी सारे क्वेश्चंस जो हैं वो यहां पर आपको दिखाई दे रहे हैं, राइट। अब, अ, अगर हम इसके बाद देखते हैं, आ, ऑप्टिक्स के बाद करंट इलेक्ट्रिसिटी की बात हो गई, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से भी क्वेश्चन एक या दो आते हैं, है ना। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ईएमआई एसी, इससे भी देखिए खूब सारे क्वेश्चंस जो हैं आपके बन रहे हैं। सबसे जबरदस्त देखिए, सबसे जबरदस्त टैली कौन सी आ रही है, 17 एंड 18 नंबर से आ रही है, यानी मॉडर्न फिजिक्स सेमीकंडक्टर वाले पार्ट से आ रही है। अगर आप एवरेज टैली देखेंगे तो 6 क्वेश्चन की टैली जो है वो दिखाई देती है। कई बार ये क्वेश्चन 8 तक चले गए हैं एक पेपर के अंदर, तो आप सोच सकते हो कि कितनी बड़ी, आ, मात्रा में क्वेश्चंस जो है सेक्शन से आ रहे हैं, ठीक है। फिर एरर इन मेजरमेंट जो हमने शुरू में बात करी, एक क्वेश्चन गारंटेड है, एक क्वेश्चन बिल्कुल गारंटेड है। तो अगर हम इस पूरी बात से करते हैं, कहां से कहां तक की हम बात कर रहे हैं, अगर हम 2018 से 21 की बात करते हैं तो आपको दिख रहा है कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या-क्या बन गए। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बन गए error in measurement, unit dimensions मतलब बेसिकली वो वाला सेक्शन पूरा, दूसरा बन गया हीट एंड थर्मो, तीसरा बन गया ऑप्टिक्स, चौथा बन गया मॉडर्न फिजिक्स, ठीक है, फिर current electricity, electrostat current electricity, EMI AC, फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और फिर मैकेनिक्स का पार्ट आप कह सकते हो। इस तरीके की टैली दिखाई दे रही है। अब बात हमें यह देखनी है क्या ये 21-22 में भी ऐसी रही, और 21-22 में ऐसी रही तो क्या 2023 में भी ऐसी रही, और अगर ये सारी बात सही बनती है तब हमारे टॉपिक्स फाइनल हो जाएंगे कि अब हमें अगले 100 दिनों में किन टॉपिक्स को पढ़ना है। तो चलिए आगे देखते हैं कि अगली बार क्या हुआ। अगली बार देखते हैं कि जब हम लोग आ गए, सॉरी अभी तो इसी में आपको बताना है आगे कि 21-22 में क्या हुआ, 23 की बात तो थोड़ी सी बाद में करेंगे। 21-22 में आ जाते हैं। 21-22 में अगर आप देखिए, 22 में देखिए, 21 तक तो देख ही चुके, यूनिट डायमेंशंस की हालत वही है, इंपॉर्टेंट का इंपॉर्टेंट बना हुआ है। काइनेमेटिक्स ठीक ठीक जा रहा है, laws of motion okay okay है, वर्क पावर एनर्जी नहीं काम कर रहा है ज्यादा, सेंटर ऑफ मास नहीं काम कर रहा है ज्यादा, रोटेशन नहीं काम कर रहा है ज्यादा, ग्रेविटेशन भी एक ही क्वेश्चन तक है। एसएचएम क्योंकि फोर्स और डैम्प्ड ऑसिलेशंस की बात होती है इसलिए क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं, बट क्वेश्चन आ रहा है। हीट फिर से देखिए बड़ी टैली के साथ आपकी आंखों के सामने हीट आपको दिखाई दे रहा है, बड़ी टैली के साथ हीट आपको दिखाई दे रहा है। 22 क्वेश्चन आए हैं, 33 क्वेश्चन आए हैं, ठीक है, आ, सारे शिफ्ट्स मिला के, है ना, हमारा पेपर में तो तीस ही क्वेश्चन होते हैं। ऑप्टिक्स फिर से बहुत बड़ी टैली के साथ आपके सामने है, ठीक है, करंट इलेक्ट्रिसिटी बड़ी टैली के साथ आपके सामने है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स ठीक ठाक टैली के, बड़ी टैली के साथ आपके सामने है, ईएमआई एसी वेव्स बड़ी टैली के साथ आपके सामने है, मॉडर्न फिजिक्स सबसे बड़ी टैली के आपके साथ आपके सामने है। और मॉडर्न फिजिक्स और सेमीकंडक्टर को अगर मिला लें तो मुझे लगता है 26 प्लस 21 यानी 47 और 30 प्लस 29 यानी 59 क्वेश्चंस, इतने सारे क्वेश्चंस जो हैं मॉडर्न फिजिक्स से हमारे सामने सारी शिफ्ट मिला के आ रहे हैं। तो एवरेज 6 क्वेश्चन से ज्यादा का बन रहा है यहां पर। एरर एंड मेजरमेंट से एक क्वेश्चन पक्का हर बार आ रहा है। तो अगर हम 18 से 21 तक जो हमने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देखे, वो बात अभी भी रिपीटेडली 2022 में भी वैसी ही रही। यहां तक क्या कंक्लूड कर सकते हैं? यहां तक ये कंक्लूड कर सकते हैं कि क्लास ट्वेल्थ के सारे टॉपिक्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो रहे हैं। दिख रहा है आपको? अगर आप क्लास ट्वेल्थ के टॉपिक्स को देखना शुरू करिए, electrostatics, current electricity, Magnetics, EMI AC waves, optics, modern physics, semiconductor, ठीक है। इलेवेंथ में से सिर्फ क्या दिख रहा है, हीट एंड थर्मो दिख रही है थोड़ी, और हल्की सी मैकेनिक्स दिख रही है, और खास तौर से फिर unit, dimension, measurement, error, experiment, ये वाला पोर्शन जो है आपको दिखाई दे रहा है। यानी टैली जो 18 से 21 थी, 22 भी वैसी ही रही। 2023 को भी एनालाइज करते हैं, 2023 की दोनों शिफ्ट्स को, जनवरी शिफ्ट को भी और अप्रैल शिफ्ट को भी। 2023 इंपॉर्टेंट हमारे लिए क्यों है? 2023 इंपॉर्टेंट देखना इसलिए है हमारे लिए, एक तो रिसेंट है, दूसरी बात कोविड ठीक होने के बाद पहली बार जब एग्जाम सही से वापस आया तो वो 2023 ही है, ठीक है। तो इसलिए 2023 हमारे लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। आइए 2023 के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो 2023 का सेशन देखते हैं हम लोग। ये हमारा हो गया जनवरी का सेशन है, ठीक है। अब देखते हैं कि जो हमने ट्वेल्थ के टॉपिक्स की बात करी, अब देखिए ऊपर वाली टेबल आपको इलेवेंथ के टॉपिक दिखा रही है, नीचे वाली टेबल आपको ट्वेल्थ के टॉपिक्स दिखा रही है। अब आप देखिए कि नीचे वाली टेबल पूरी भरी हुई है, दिख रही है आपको, नीचे वाली टेबल पूरी भरी हुई है, यानी कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी चैप्टर से कोई क्वेश्चन नहीं आया हो। ऊपर वाली टेली में देख रहे हो ना कितने सारे ब्लैंक स्पेसेस हैं, कितने सारे ब्लैंक स्पेसेस हैं, यानी इलेवेंथ की गारंटी नहीं है। तो जो बच्चे अभी ट्वेल्थ के अंदर हैं और इस एनालिसिस को देख रहे हैं या तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ही गोल्डन टिप निकल के आ रही है ये 2018 से लेकर 23 तक की। क्या गोल्डन टिप निकल के आ रही है कि ट्वेल्थ के टॉपिक से क्वेश्चन आना गारंटेड है, ट्वेल्थ के टॉपिक से क्वेश्चन आना गारंटेड है। जो ट्वेल्थ पास वाले बच्चे हैं मेरे, उनके लिए भी अच्छी बात यह है कि वो अभी ट्वेल्थ पास करके आए हैं, टॉपिक्स उनके फ्रेश हैं, उसको पहले रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। इलेवेंथ वालों पर फोकस करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। तो देखिए जरा कि सेमीकंडक्टर कम्युनिकेशन से देखिए हमेशा दो से तीन क्वेश्चन आए हुए हैं, मॉडर्न फिजिक्स से तीन से दो से तीन क्वेश्चन आए हुए हैं, यानी दोनों को अगर मैं मॉडर्न फिजिक्स और सेमीकंडक्टर को मिलाऊं तो देखिए पांच क्वेश्चन तो आ ही रहे हैं, पांच क्वेश्चन तो आ ही रहे हैं। पांच क्वेश्चन मतलब बीस मार्क्स, बीस मार्क्स मतलब टॉप परसेंटाइल 99.9 वाली फिजिक्स के अंदर, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ईएमआई, ठीक है, सबसे सरल चैप्टर, ऑन एन एवरेज दो से तीन क्वेश्चन है ना। तो और जो मैंने आपको पहले बोला कि इलेवन से क्या जरूरी है, हीट एंड थर्मो, देखिए दो से तीन क्वेश्चन कंटिन्यूअस बने हुए हैं, दो से तीन क्वेश्चन कंटिन्यूअस बने हैं। इलेवेंथ की टैली का हाईएस्ट देखें तो कितना, थर्टी वन, कहां से आ रहा है, हीट एंड थर्मो से आ रहा है। सेकंड टॉपर कौन है इलेवेंथ में, ट्वेंटी थ्री, थर्टी वन के बाद सीधा टॉपर कौन हो गया, ट्वेंटी थ्री हो गया, कहां से, लॉज ऑफ मोशन यानी डायनामिक्स से, यानी मैकेनिक्स की बात थोड़ी सी हुई। रोटेशन जिससे हमें सबसे ज्यादा डर लगता है, स्टैंड नहीं कर रहा दिल्ली में, दस क्वेश्चन है टोटल पूरे, सारी शिफ्टें मिला के।
सेंटर ऑफ मास नहीं लाई कर रहा, सात क्वेश्चन ही है सारी शिफ्टें मिला के। तो ये मतलब नहीं है कि ये चैप्टर इंपॉर्टेंट नहीं है, इनका यूज कहीं और होता है। जब इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का क्वेश्चन कर रहे हैं, चार्ज स्फीयर को रोल करा दिया, ठीक है, मैग्नेटिक्स का क्वेश्चन कर रहे हैं, एसएचएम का क्वेश्चन कर रहे हैं, तो इस्तेमाल तो सब जगह होता है, इसलिए ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। बट ऐसा डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है तो नहीं, ठीक है। तो इलेवन से अगर मुझसे पूछें कि सबसे पहले सर क्या रिवाइज करें, तो मैं कहूँगा सबसे पहले हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स पे जान लगा दें। हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स के बाद डायनेमिक्स के नॉर्मल क्वेश्चन होते हैं, सब लोग कर सकते हैं। डायनेमिक्स के बाद सॉलिड्स एंड फ्लूइड्स की बात आप लोग कर सकते हैं, सॉलिड्स एंड फ्लूइड्स की बात कर सकते हैं। सिंपल क्वेश्चन होते हैं मॉडुलस के, बर्नौलीज थ्योरम के, कंटिन्यूटी इक्वेशन के, सरफेस टेंशन, विस्कोसिटी, ये वाले, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है सॉलिड्स एंड फ्लूइड्स की बात करना। फिर इंपॉर्टेंट हो गया हमारे लिए हीट एंड थर्मो की बात करना, ठीक है। और जिसको कभी करना नहीं भूलेंगे वो है यूनिट डायमेंशन एंड एरर्स, एक से दो क्वेश्चन बनते हैं। ये बात रही जनवरी 2023 तक की, क्या अप्रैल 2023 में भी सेम हुआ है कि नहीं, आइए इसको भी देख लेते हैं, क्योंकि कुछ लोग सोचें कि इसके बाद कुछ चेंज हो गया हो शायद। अब ये फिर से देखिए, ट्वेल्थ की टेबल पूरी भरी हुई दिखाई दे रही है, पूरी आबाद टेबल दिखाई दे रही है, है ना। इलेवेंथ की टेबल में आबादी बहुत जगह से गायब है, यानी जो 2018 में हुआ वही 19 में हुआ, वही 20 में हुआ, वही 21 में हुआ, वही 22 में हुआ और वही 2023 में भी हुआ, वही जनवरी में हुआ और वही अप्रैल में हुआ। तो ट्वेल्थ की टेबल की अगर हाईएस्ट टैली देखते हैं, हाईएस्ट टैली फिर से मेरी 43 क्वेश्चन के साथ कौन बन गई, मॉडर्न फिजिक्स बन गई। और कोई ऐसी शिफ्ट नहीं है जिसमें तीन से कम क्वेश्चन आए हों। और अगर कम्युनिकेशन साथ में मिला दें तो सात क्वेश्चन से आठ क्वेश्चन तक भी कई शिफ्ट्स में आ गए हैं, यानी छह क्वेश्चन तो आए ही आए हैं। उसके बाद फिर नॉर्मल बात करते हैं तो वैसी ही है कि भैया उसके बाद इंपॉर्टेंट है करंट इलेक्ट्रिसिटी, फिर इंपॉर्टेंट है हमारी ऑप्टिक्स, है ना, फिर इंपॉर्टेंट है मैग्नेटिज्म, मतलब इलेवेंथ ट्वेल्थ वाले चैप्टर हमारे सारे इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, ऑलमोस्ट सारे इंपॉर्टेंट हैं। वेटेज आपको दिख रही है स्क्रीन पे किसकी कितनी इंपॉर्टेंस है। इलेवेंथ में रिवीजन की बात आ रही है तो इलेवेंथ की टैली का टॉपर देखते हैं कौन है। तो इलेवेंथ की टैली का टॉपर ये है और इलेवेंथ की टैली का टॉपर इस बार सेक्शन जो है सॉलिड्स एंड फ्लूइड्स का है, और सेकंड टॉपर मेरा फिर से जो बना वो हीट एंड थर्मो और जो है वही मैकेनिक्स का पोर्शन बनता हुआ आ रहा है। यानी कहने का मतलब यह है कि सारी बातें अगर हम कर लें तो कुल मिला के अंत में अगर हम कुछ बातें कह सकते हैं तो हम ये कहेंगे कि ट्वेल्थ की अगर हम बात करें तो क्लास ट्वेल्थ में तो मैं कहूँगा कि जो सबसे स्कोरिंग टॉपिक है वो मेरा हो गया मॉडर्न फिजिक्स, ठीक है, सेमीकंडक्टर्स, सेमीकंडक्टर के बाद आपका उसके बाद हो गया ऑप्टिक्स, उसके बाद आप कह सकते हो कि E M I A C, उसके बाद आप कह सकते हो करंट इलेक्ट्रिसिटी, और उसके बाद जो है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स एंड मैग्नेटिक्स है। तो जो मेरे बच्चे इस समय क्लास ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं उनको ये एडवाइस है कि ट्वेल्थ के हर चैप्टर को बाइबल ही मानो, क्योंकि डबल फायदा करेगी, डबल धमाका करेगी, बोर्ड में भी नंबर लेके आओगे और JEE में भी नंबर लेके आओगे। ठीक है, इलेवेंथ का रिवीजन करने आ रहे हो, इलेवेंथ में क्या करना है, इलेवेंथ के लिए ध्यान रखें, जो अभी हमारे, जो हमें डेटा ने कहा, हमारे डेटा ने कहा कि सबसे इंपॉर्टेंट है मेरे लिए हीट एंड थर्मोडायनामिक्स, सबसे इंपॉर्टेंट है हीट एंड थर्मोडायनामिक्स। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट बन रहा है वो बन रहा है सॉलिड्स एंड फ्लूइड्स, है ना। उसके बाद क्या बन रहा है, solids and fluids, solids and fluids. ठीक है, उसके बाद अगर कोई चीज बन रही है तो फिर मैकेनिक्स के क्वेश्चन बन रहे हैं, जिसके अंदर पार्टिकल डायनामिक्स सबसे इंपॉर्टेंट है, उसके बाद काइनेमेटिक्स है, फिर कोई और चीज आप कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट जो है, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं कहूँगा वो कौन है, वो है मेरा यूनिट डायमेंशन मेजरमेंट एरर्स। ठीक है, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि सबसे फ्री के मार्क्स इस चैप्टर से आप उठा सकते हो। ठीक है, तो जो डेटा के साथ मैंने आपको समझाया, मुझे लगता है आपको ये बात, आ, समझ में आई होगी कि हम क्या कहना चाहते हैं। तो 2018 से लेके 21 तक, अ, का डेटा एक बार दिखाया, 22 का दिखाया, फिर 23 का दिखाया, और ये क्लियर दिख रहा है हर टेबल में कि एग्जामिनर का जो ट्रेंड है, एग्जामिनर का जो मूड है, वो एक जैसा ही रहता है, उसमें कोई खास फर्क नहीं आ रहा। एक आध क्वेश्चन का कोई फर्क आ रहा हो तो आ रहा हो। तो अगर मुझे फिजिक्स में 25 क्वेश्चन करने हैं, 30 क्वेश्चन आते हैं, 25 क्वेश्चन करने होते हैं, 25 क्वेश्चंस में से अगर मैं 20 क्वेश्चन ठीक करना चाहता हूं, यानी 80 मार्क्स लाना चाहता हूं, तो मैं 6 मार्क्स, 6 क्वेश्चन तो मेरे सीधे सीधे कहां से बन रहे हैं, मॉडर्न फिजिक्स और सेमीकंडक्टर से बन रहे हैं। 6 क्वेश्चंस मेरे बन रहे हैं यहां से, मॉडर्न फिजिक्स और सेमीकंडक्टर से। 2 क्वेश्चन मेरे बन रहे हैं यहां से ऑप्टिक्स से, यानी 8 क्वेश्चन हो गए। 2 से 3 क्वेश्चन बन रहे हैं मेरे ई एम आई ए सी से, 10 से 11 क्वेश्चन हो गए। दो से दो क्वेश्चन बन रहे हैं मेरे करंट एसेट से, यानी 13 क्वेश्चन हो गए। और 2 से 3 क्वेश्चन बन रहे हैं ई एम आई ए सी से, यानी 15 क्वेश्चन हो गए। यानी 20 क्वेश्चन करने हैं तो 15 तो यहीं से आ गए, आते 30 हैं पर करने तो हमें 25 होते हैं।
उसके बाद ऑलमोस्ट दो से तीन क्वेश्चन यानी अठारह क्वेश्चन मैं यहाँ तक पहुँच सकता हूँ, दो से तीन क्वेश्चन मैं सॉलिड एंड फ्लूइड से पहुँच सकता हूँ और एक से दो क्वेश्चन मेरे यूनिट डायमेंशन एरर से आ सकते हैं। तो यानी मैकेनिक्स मैं बाद में भी रिवीजन करूँगा तो भी मेरा काम चलेगा, बट मुझे करना सारा है। तो इलेवेंथ का जो पोर्शन है उसमें कहाँ से क्या करिए, हीट एंड थर्मो करिए पहले, सॉलिड्स एंड फ्लूइड्स करिए, फिर मैकेनिक्स यूनिट डायमेंशन मेजरमेंट करिए और फिर मैकेनिक्स के क्वेश्चन करिए। मैकेनिक्स जो है नेचुरल इंटेलिजेंस का टॉपिक है, ऐसा मैं एज ए टीचर मानता हूँ। एक बार अगर आपने पढ़ ली है तो आप उसके क्वेश्चन कभी लाइफ टाइम नहीं भूल सकते हैं। तो इसी के साथ इस वीडियो को हम यहाँ पे एंड करते हैं और मैं इन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर जो है हम लोग सीरीज आपके सामने लेके आ रहे हैं। हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए और ऐसे वीडियोस के लिए हमारे साथ बने रहिए। Wish you all the best for your JEE 2024 all the sessions.